नमस्कार, PP News Line के प्राइम टाइम में आप सबका स्वागत। मैं हूं रजनी अनुभव। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं आज दिन भर की खास खबरों पर। हर घर तिरंगा अभियान के तहत आज जम्मू में जगह-जगह निकाली गई तिरंगा रैली। जम्मू कश्मीर में इस साल चुनाव के आसार लगभग खत्म, अब सूची 30 अक्टूबर की बजाय 25 नवंबर को होगी प्रकाशित। बैट उद्योग को विश्व स्तरीय पहचान दिलाने के लिए प्रदेश सरकार प्रयासरत। और प्रदेश में कोरोना के मामलों में उतार चढ़ाव जारी। जम्मू कश्मीर के पुलवामा में बुधवार को पुलिस और सुरक्षा बलों ने स्वतंत्रता दिवस से पहले एक बड़े हमले की साजिश को नाकाम कर दिया। सुरक्षा बलों ने शहर के सर्कुलर रोड पर तहाब क्रॉसिंग के पास 25 से 30 किलोग्राम आईईडी बरामद कर ली। आईईडी को निष्क्रिय कर दिया गया। एडीजीपी कश्मीर विजय कुमार ने बताया कि पुलवामा पुलिस को मिली गोपनीय जानकारी के आधार पर कार्रवाई करते हुए पुलिस और सुरक्षा बलों ने बड़े हमले की साजिश को नाकाम कर दिया। उन्होंने बताया कि मामले में जांच की जा रही है। आईईडी को यहां तक पहुंचाने वाले और यहां से आईईडी को उठाने के लिए आने वालों की तलाश की जा रही है। हर आने जाने वाले वाहन की जांच की जा रही है। जम्मू कश्मीर में इस साल चुनाव के आसार लगभग खत्म हो गए हैं। कारण, मतदाता सूची को अंतिम रूप देने की अवधि एक महीने बढ़ा दी गई है, यानी अब सूची 30 अक्टूबर की बजाय 25 नवंबर को प्रकाशित होगा। इसके बाद एक महीने में चुनाव करा पाना संभव नहीं होगा। 3 साल बाद नई मतदाता सूची बनाने का काम भी 15 दिन बढ़ा दिया गया है। पहले सितंबर, पहले 1 सितंबर से 18 साल की आयु पूरी करने वाले युवाओं को मतदाता बनाने का मौका मिल रहा था, लेकिन अब इसे 15 सितंबर तक बढ़ा दिया गया है। मुख्य चुनाव अधिकारी कार्यालय की ओर से मंगलवार देर रात इसकी अधिसूचना जारी की गई। आदेश के अनुसार 1 अक्टूबर 2022 को या इससे पहले 18 साल की आयु पूरी करने वाले मतदाताओं को मौका मिलेगा। परिसीमन और कोरोना की वजह से 3 साल से जम्मू कश्मीर में नए मतदाता बनने का काम बंद था। सीईओ कार्यालय की ओर से जारी आदेश के मुताबिक 15 सितंबर को प्रस्तावित मतदाता सूची का प्रकाशन होगा। इसी दिन से नए मतदाता बनने का काम शुरू हो जाएगा। 15 से 25 अक्टूबर तक दावे और आपत्तियां दाखिल की जा सकेंगी। जोश के साथ आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे जम्मू कश्मीर में भारतीय सेना 75 साल से तिरंगे की संरक्षण बनी हुई है। ये सेना के वीरों के बलिदान का ही नतीजा है कि आज जम्मू कश्मीर के हर हिस्से में तिरंगा लहराए जा रहे हैं। स्वतंत्रता दिवस पर हर घर तिरंगा अभियान को कामयाब बनाने के लिए लोगों में बहुत जोश है। जब देश 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद हुआ था तो उस समय एक अलग रियासत होने के नाते जम्मू कश्मीर का अपना एक अलग झंडा था। देश का विभाजन होते ही पाकिस्तान ने जम्मू कश्मीर को कब्जाने का षड्यंत्र रचा। ये भारतीय सेना ही थी जो पहली बार जम्मू कश्मीर में तिरंगा लेकर कश्मीर पर कब्जे के मंसूबे को नाकाम करने पहुंची थी। महाराजा हरि सिंह की सेना में अधिकारी रहे सेवानिवृत्त मेजर जनरल गोवर्धन सिंह जम्वाल ने कहा कि ये सेना के बलिदान का ही नतीजा है कि आज कश्मीर में देशभक्ति का जज्बा सर चढ़कर बोल रहा है। उन्होंने कहा कि जब कवाली हमला हुआ था, तब उस समय लड़ रही महाराजा की फौज की मदद के लिए भारतीय सेना तिरंगे लेकर पहुंची थी। विभाजन के बाद मार काट से उपजे हालात में पाकिस्तानी सेना ने कवालियों की आड़ में 22 अक्टूबर उन्नीस को कश्मीर पर हमला किया था। इस, इन हालात में जम्मू कश्मीर का देश से विलय होते ही 27 अक्टूबर की सुबह लेफ्टिनेंट कर्नल रंजीत राय की कमान में सेना की एक सिख रेजिमेंट श्रीनगर एयरपोर्ट गई थी। कश्मीर के क्रिकेट बैट उद्योग को विश्व स्तरीय पहचान दिलाने के लिए प्रदेश सरकार प्रयासरत है। इसके लिए कई योजनाएं लागू कर रही है। पिछले बीते दिनों केंद्रीय मंत्रालय के अधिकारियों और विशेषज्ञों ने भी कश्मीर का दौरा किया, ताकि बैट निर्माण व लकड़ी आधारित उद्योगों के विकास के लिए एक प्रभावी कार्य योजना तैयार कर उसे लागू किया जाए। जम्मू कश्मीर उद्योग एवं वाणिज्य विभाग के अनुसार कश्मीर में उपलब्ध विलो की लकड़ी बैट निर्माण के लिए बेहतर है। इस लकड़ी से बना बैट काफ़ी मजबूत माना जाता है। बैट उद्योग को बढ़ावा देने के लिए दक्षिण कश्मीर के सेथर बिजबिहाड़ा में चार अशारिया छः एक करोड़ की लागत से कॉमन फैसिलिटी सेंटर तैयार किया गया है। इसके अलावा दो अशारिया चार छः करोड़ की लागत से पीपीडीसी मेरठ की ओर से ज़रूरी मशीनरी व अन्य ढांचागत सुविधाएं तैयार की गई हैं। सीएफसी में विलो क्लेफ्ट की सीजन की उपलब्धता है और इसमें क्रिकेट बैट तैयार करने वाले सभी कारखाना मालिकों के लिए ढांचागत सुविधाएं भी उपलब्ध करवाई जा रही हैं, ताकि विश्व स्तरीय क्रिकेट बैट तैयार किए जा सकें। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में कोरोना संक्रमण के मामले आना जारी है। मंगलवार को 626 और लोगों के संक्रमण की पुष्टि हुई। हालांकि लगातार तीसरे दिन किसी भी मरीज की मौत नहीं हुई और 525 मरीज ठीक भी हुए हैं। नेशनल हेल्थ मिशन से मिले आंकड़ों के अनुसार मंगलवार को आए मामलों में 512 कश्मीर संभाग और 114 जम्मू संभाग से लोग मिले। जम्मू संभाग में आए मामलों में बहत्तर जम्मू, पाँच उधमपुर, दो रजौरी, आठ डोडा, तीन कठुआ, दो सांबा, नौ किश्तवाड़, नौ रामबन और एक रियासी जिले से मामला सामने आया। वहीं कश्मीर में एक सौ सतासठ मामले श्रीनगर, 105 बारामूला, इक्यासी बडगाम, 15 बारामूला, चौंसठ कुपवाड़ा, 22 अनंतनाग, 14 बांडीपोरा, 24 बारामूला, 19 कुलगाम में मामले सामने आए। वहीं पिछले 24 घंटों में 525 मरीज ठीक होने के बाद सक्रिय मरीजों की संख्या 5146 हो गई है। श्रीनगर जिले में सबसे अधिक एक हज़ार पाँच सौ उनासी मरीज हैं, जबकि बारामूला जिले में 1515 और जम्मू जिले में छः सौ तिरपन मरीज हैं। वहीं कोरोना से बचाव के लिए टीकाकरण अभियान भी जारी है। मंगलवार को 4727 लोगों ने सतर्कता डोज लगवाई, जबकि 12 से 14 वर्ष की आयु में 216 लोगों ने पहली डोज और 226 ने दूसरी डोज लगवाई। अभी तक जम्मू कश्मीर में कुल दो करोड़ सैंतीस लाख इकसठ हजार से अधिक डोज लोगों को दी जा चुकी है।
शिवखोड़ी में गत सोमवार को हुए हादसे के बाद देर शाम शिवखोड़ी श्राइन बोर्ड की वाइस चेयरमैन एवं डीसी रियासी बबीला रकवाल ने घटनास्थल पर पहुंचकर स्थिति का जायजा लिया। इस दौरान उन्होंने शिव भक्तों व प्रशासनिक अधिकारियों से भविष्य में इस तरह के हादसों को रोकने के लिए प्रशासन की तरफ से ठोस कदम उठाए जाएंगे, ऐसा कहा। गुफा के प्रांगण में बहुत जल्द मजबूत शेड बनाने के साथ-साथ पहाड़ी से गिरने वाले पत्थरों को रोकने के लिए जाले लगाए जाएंगे। इसके अलावा श्राइन बोर्ड प्रशासन के अधिकारियों और कर्मियों से कहा गया है कि देश भर से आने वाले श्रद्धालुओं की सुविधा और सुरक्षा के लिए हर पल तैयार रहें। भोले बाबा के दर्शन करने वाले श्रद्धालुओं को किसी तरह की दिक्कत ना हो, इसको लेकर भक्तों की हर संभव मदद की जानी चाहिए। गौरतलब है कि शिवखोड़ी गुफा के प्रांगण में पहाड़ी से कई बार पत्थर गिरने की घटनाएं सामने आई हैं। गत सोमवार को गुफा के बाहर हुए हादसे में दो श्रद्धालुओं की मौत हो गई और एक श्रद्धालु घायल हो गया था। राष्ट्रीय राजमार्ग पर अलग-अलग हुए दो सड़क हादसों में तीन लोगों की मौत हो गई, जबकि एक 25 वर्षीय युवती गंभीर रूप से घायल हो गई। देर रात हुई इन दुर्घटनाओं में मृतकों के शव को पुलिस ने अपने कब्जे में ले लिया और मामला दर्ज करते हुए कार्रवाई शुरू कर दी। पहली घटना जीएमसी कठुआ के पास हुई, जिसमें एक ट्रक द्वारा स्कूटी को टक्कर मारे जाने से स्कूटी पर सवार हरि किशोर पुत्र लाल बाबू और उनकी पत्नी माधुरी व बहन बबीता घायल हो गए। घटना के बाद सभी को जीएमसी लाया गया, जहां डॉक्टरों ने जांच के बाद हरि किशोर और माधुरी को मृत घोषित कर दिया, जबकि स्कूटी पर सवार मृतक की बहन बबीता को उपचार दिया गया। वहीं दूसरा हादसा बरनोटी के पास पेश आया, जहां ट्रक की टक्कर लगने से 42 वर्षीय रघुबीर सिंह पुत्र हरि सिंह निवासी काराल बनोटी गंभीर रूप से घायल हो गया। आनन फानन में उसे जीएमसी कठुआ पहुंचाया गया, लेकिन डॉक्टरों ने उसे वहां जांच के बाद मृत लाया घोषित कर दिया।
अब वक्त हो चला एक ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
मजबूती की पहचान ACC cement, Messrs Bishandas Jaswal and Sons, authorised stockist, ACC Cement, 45 Transport Nagar, Jammu.
रंगीन खबरों की परत दर परत खोलता है तबसरा।
तबसरा बयां करता है खबर के पीछे की कहानी।
पीर पंचाल से सब कुछ दिखता है।
ब्रेक के बाद बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ।
बाहू फोर्ट में आज़ादी का अमृत महोत्सव के अभियान हर घर तिरंगा के उपलक्ष्य पर आयोजित प्रभात फेरी का आयोजन भाजपा बाहू फोर्ट द्वारा किया गया। इस अवसर पर भाजपा नेता राजीव चाड़क मुख्य अतिथि थे। इस अवसर पर भाजपा प्रदेश उपाध्यक्ष अनुराधा चाड़क, स्थानीय पार्षद शारदा कुमारी, माता महाकाली मंदिर शॉपकीपर यूनियन के अध्यक्ष अंकुश खजूरिया, हरदेश खोखर, कुलदीप राज गुप्ता, पुरुषोत्तम कुमार, टिंकू मालाकार, शमशेर शबोत्रा, नामदेव शबोत्रा, विनोद कुमार शबोत्रा व अन्य लोग उपस्थित थे। इस अवसर पर बोलते हुए राजीव चाड़क ने कहा कि केंद्रीय नेतृत्व की ओर से हर घर तिरंगा अभियान की शुरुआत की गई। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष द्वारा समस्त जम्मू कश्मीर के कार्यकर्ताओं को हर घर तिरंगा पहुंचाने का आह्वान किया गया। उसी संदर्भ में आज हर घर तक पहुंचना आरंभ किया गया है। प्रथम चरण में हमने प्रभात फेरी के माध्यम से क्षेत्र के लोगों को जागरूक कर रहे हैं। आने वाले दिनों में घर घर जाकर हर एक घर पर राष्ट्रीय ध्वज फहराएंगे। ये हमने स्थानीय कार्यकर्ताओं को भी दायित्व सौंपा है कि कोई भी घर बिना राष्ट्रीय ध्वज के ना रहे।
मेरा आग्रह है सभी बाहूवासियों से, जम्मू वासियों से कि हम प्रयास करें कि हर एक व्यक्ति अपने छत के ऊपर राष्ट्रीय ध्वज जो है वो लगाए। इसके साथ जो नहीं लगा सकता, हम प्रयास करें कि उसके घर पर भी जाकर ध्वज लगाएं या उनको ध्वज दें, लोगों को प्रेरित करें कि राष्ट्रीय ध्वज जो है ये कोई आसानी से हमें नहीं मिला। इसके लिए करोड़ों लोगों ने जो है वो अपना बलिदान देकर इस ध्वज को सींचा है। इस ध्वज का जो सम्मान करना देश के हर एक नागरिक का कर्तव्य है। उसी कर्तव्य का निर्वाह करते हुए हम ये जो अभियान है कि 11 से लेकर 13 तक हम ये कार्यक्रम लें कि अपने घरों के छत पर, और 14 तारीख जो देश का विभाजन हुआ, उस देश के विभाजन में जितने भी लोग मारे गए, शहीद हुए, जिनके घर उजड़े, उन लोगों को श्रद्धांजलि देते हुए हम लोग एक जो विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के रूप में उसको मनाएं, ताकि उन लोगों को एक सच्ची श्रद्धांजलि हो सकते। उस दिन जो है वो एक मौन रैली होगी, उसमें कोई भी ऐसे उद्घोष नहीं होंगे। इसके उपरांत 15 अगस्त को हम हर चौराहे पर जो है वो राष्ट्रीय ध्वज फहराएं।
आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत हर घर तिरंगा अभियान चलाया जा रहा है और इसमें घर घर में तिरंगा लहराने की बात की जा रही है। लोगों में काफ़ी उत्साह है। जगह जगह पर रैलियां निकाली जा रही हैं तिरंगा हाथों में लिए हुए। तिरंगा देश की आन बान शान को दर्शाता हुआ हर किसी के हाथ में नजर आ रहा है। और वहीं जम्मू यूनिवर्सिटी एम्प्लॉयज़ द्वारा भी आज तिरंगा रैली निकाली गई, जिसमें लोगों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया।
जम्मू और कश्मीर भारत की ताज है और इस ताज को ताज बनाए रखने की जिम्मेदारी जम्मू कश्मीर वासियों की है। और मैं जम्मू कश्मीर के कर्मचारी एसोसिएशन को और ऑफिसर्स एसोसिएशन को धन्यवाद करना चाहता हूं कि इन्होंने जो है एक भव्य तिरंगा यात्रा आज निकाली है और हम राष्ट्र के साथ मजबूती से इस आज़ादी के अमृत महोत्सव को मना रहे हैं। का अमृत महोत्सव पूरा राष्ट्र मना रहा है और जम्मू विश्वविद्यालय इसमें उसी उत्साह के साथ जुड़ा हुआ है। यही मैसेज है पूरे देश के लिए जम्मू वासियों।
हाथों में तिरंगा लिए आज कांग्रेस द्वारा भी रैली निकाली गई और इस रैली को नाम दिया गया आज़ादी की गौरव यात्रा। ये रैली गोल मार्केट से होते हुए गुजरी और इस मौके पर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता रमन बल्ला व योगेश साहनी खास तौर पर मौजूद थे। उन्होंने इस रैली में तिरंगा हाथों में लिए आगे बढ़ते गए और साथ ही साथ उन्होंने इसमें भाजपा को भी आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा कि जब से भाजपा की सरकार आई है, बहुत हद तक बेरोजगारी बढ़ी है, भ्रष्टाचार बढ़ा है। और उन्होंने कहा कि अगर आज 75वां महोत्सव मनाया जा रहा है तो ये सब कांग्रेस की ही देन है।
गांधी हो, राजीव गांधी हो, हर मरहले पे उन्होंने एक मुकाम हासिल दिलाया। आज हिंदुस्तान अगर बुलंदियों पर जा रहा है, उसके पीछे कांग्रेस की देन है। 2014 में जहाँ पे उन नेताओं ने देश की संपत्ति बनाई थी, आज की सत्ताधारी पार्टियां वो देश की संपत्ति बेच रही हैं। गरीब आदमी का चूल्हा जलना मुश्किल हो गया, बेरोजगारी चरम सीमा पे है, हमारी रियासत का दर्जा छीना गया। आज 75 साल जब हम मना रहे हैं, वो याद दिलाता है कि जमहूरियत बहाल करें, हमारी रियासत का दर्जा वापस दें, गरीब आदमी का चूल्हा जले। जिस ढंग से कांग्रेस हमेशा गरीब के साथ ही, आज उन चीज़ों की ज़रूरत यहाँ पे है। मैं समझता हूँ आज की सरकार उन गरीबों की अनदेखी यहाँ पे की जा रही है। आज 75 का आज़ादी का जश्न हम यहाँ पे मना रहे हैं, हर्षोल्लास से मना रहे हैं और ख़ास तौर पर हर साथी का जिनका योगदान रहा, जिन्होंने शहादत दी, उन सारे फ्रीडम फाइटर्स को जिन्होंने शहादत दी, उनको श्रद्धा के सुमन भी।
पीएचई बार एसोसिएशन और युवा राजपूत सभा ने आज मिलकर तवी पुल पर जोरदार प्रदर्शन किया। उन्होंने कहा कि आज ये एक दूसरे को पूरा समर्थन दे रहे हैं, क्योंकि बार एसोसिएशन पर भी अब सरकार ने अपना हाथ डाल दिया है। उन्होंने कहा कि जब तक पीएचई वाले लोगों का मसला हल नहीं होता, बार एसोसिएशन के लोगों का मसला हल नहीं होता, युवा राजपूत सभा जो महाराजा हरि सिंह जी की छुट्टी की मांग कर रही है और पूरे जम्मू वासी इस चीज़ की मांग कर रहे हैं, इसको लेकर जब तक ये मसले हल नहीं होते, ये एकजुट होकर इसी तरह अपना प्रदर्शन जारी रखेंगे।
आपके सामने वो भी लेकर दी। ये तीनों डिमांड्स को लेकर के आज वुकला साहिबान, पीएचई के एम्प्लॉइज और युवा राजपूत सभा के लोग एक प्रोटेस्ट कर रहे थे और हमने इंडिपेंडेंस डे को नज़र में मद्देनज़र रखते हुए अपने हाथ में तिरंगा झंडा जो है ये हाथ में हमने लिया हुआ था और हम अपनी देशभक्ति जो है उसको एग्जिबिट कर रहे थे, बता रहे थे हम देशभक्त हैं और नेशनल फ्लैग लेकर के हम इंसाफ आप लोगों से मांगने आए हैं। अगर हमारे साथ इंसाफ नहीं होगा, आप बेइंसाफ़ी की तरफ हमें धकेलोगे तो हमारे पास दूसरी कोई डिमांड नहीं है। हमें
PP News Line के प्राइम टाइम के आज के इस अंक में बस इतना ही। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए PP News Line. नमस्कार।
जम्मू में आई टेस्टिंग की साइंटिफिक और मॉडर्न टेक्नोलॉजी के लिए हमेशा याद रखें जहां पर रखा जाता है आपकी हर जरूरत का ख्याल।
जेम ऑप्टिशियंस, Gem Opticians with the facility of eye exercise, A scan biometry, pachymetry और ऑटोमेटेड फील्ड एनालाइजर।
और हाँ, हमारे यहाँ बढ़िया क्वालिटी के ब्रांडेड स्पेक्टिकल्स, सनग्लासेस और कॉन्टैक्ट लेंसेज मिलते हैं।
आपका भरोसेमंद एक ही नाम,
जेम ऑप्टिशियंस, गांधीनगर।
जेम ऑप्टिशियंस, नई बस्ती।
जेम ऑप्टिशियंस, अम्फल्ला।
जेम ऑप्टिशियंस, त्रिकुटा नगर।